दोस्तों, मैं तपन कुमार झा, आप सभी का बहुत स्वागत करता हूँ हमारे आज की वीडियो में। आज बात करने वाला हूँ एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में कि चैट्स जो है आपस में लीक कैसे होती है। और कई बार आपने इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज को देखा होगा ये बोलते हुए कि इसकी चैट्स जो है लीक हो गई है। कई बार काफ़ी सारी जो व्हाट्सअप की चैट्स होती है या फिर दूसरे अदर प्लेटफॉर्म की चैट्स होती है वो इंटरनेट पर सर्कुलेट होती है, ट्विटर के ऊपर सर्कुलेट होती है और लोगों को बताया जाता है कि इस पर्टिकुलर पर्सन ने ऐसी बातें करी या फिर ये कम्युनिकेशन हुआ है इन दोनों के दौरान। इन्वेस्टिगेशन के बाद पता चलता है कि नहीं, वो चैट्स जो थी वो प्रॉपर नहीं थी। तो मतलब hackers जो है वो बेसिकली चैट्स का एक्सेस लेते हैं। तो कैसे लेते हैं, काफ़ी सारे लोगों के माइंड में ये मिथ है कि तपन सर ये ये तरीके हैं जिसके थ्रू hackers जो है ना चैट के मैसेज चैट्स के एक्सेस ले पाते हैं। आज बात करने वाला हूँ ऐसे ही एक चैट के बारे में जो कभी एक्सेस लिया जा सकता है। तो दिखाने वाला हूँ पहले अपनी स्क्रीन के ऊपर, तो आपको थोड़ा देख के थोड़ा सा हैरानी हो जाएगी, ठीक है ना। ये जो अभी एक्सेस चल रहा है, चैट का एक्सेस चल रहा है, ये चल रहा है प्रियंका चोपड़ा का, ठीक है ना, जहाँ पे जो मैसेज टाइपिंग हो रहा है वो सब दिख रहा है इसके अंदर, ठीक है ना। तो अब ऐसे काफ़ी सारे स्क्रीनशॉट्स जो हैं, जैसे आपको देख सकते हैं यहाँ पे, अगर वेरीफाई करना चाहें, प्रियंका चोपड़ा का नाम लिखा हुआ है, उसका खुद का डीपी आ रहा है यहाँ पे, उसकी तरफ से मैसेज आ, आ रहे हैं, इवन इसके नंबर्स भी मैं आपको दिखा सकता हूँ यहाँ पे। तो बेसिकली अगर आप देखेंगे तो ऐसे चैट्स जो है ना इंटरनेट पे काफ़ी सर्कुलेट होते हैं और है ना काफ़ी बार इसने काफ़ी सुर्खियाँ बटोरी है इन सारे चैट्स ने। तो क्या रीज़न है इन चैट्स का, कैसे ये चैट एक्सेस होते हैं, हैकर क्या यूजुअली एक्सेस कर लेते हैं दूसरे चैट, जैसा भी इसमें सामने दिख रहा होगा स्क्रीन के अंदर, बिल्कुल ये बिल्कुल यहाँ पे रियल टाइम पे चल रहा है, ठीक है ना। तो अगर मैं कुछ करना चाहूँ तो यहाँ से कर सकता हूँ बिल्कुल कंप्लीटली, जैसे मान लो हेलो, ठीक है ना। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि भाई ठीक है, तो मैं मैसेज वगैरह भी भेज रहा हूँ, तो मतलब ये खाली स्क्रीनशॉट नहीं है, it's a proper chat. अगर मैं करना चाहूँ तो आ, मैं कैसे हो, समझ में आ रहा है आपको। तो मतलब कि पूरा कम्युनिकेशन चल रहा है गाइज, और वहां से भी टाइपिंग चल रहा है, मतलब प्रियंका चोपड़ा भी रिप्लाई करने में है, मतलब समझ में आ रहा है आपको। तो इस टाइप का यह पूरा दिख रहा है। और इसका इन सारे के स्क्रीनशॉट्स जो होते हैं ना वो ट्विटर के ऊपर बहुत ट्रेंड करते हैं, ठीक है ना, अदर सोशल मीडिया के ऊपर बहुत वायरल होते हैं। तो जानते हैं इसके पीछे का सच क्या है, क्या ये एक्चुअल में प्रियंका चोपड़ा मैसेज कर रही है या उसके नाम पे काफ़ी सारे लोग जो है स्कैम कर रहे हैं। तो आज बात करते हैं इसी इसी टॉपिक के बारे में कि क्या एक्चुअल में व्हाट्सएप की चैट्स जो है ना एक्सेस हो पाती है या नहीं हो पाती है, हो पाती तो कैसे हो पाती है, इसके बारे में बात करेंगे आप। मैं हूं तपन कुमार झा, आप सभी का बहुत स्वागत करता हूं हमारी आज की वीडियो में। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले फटाफट एक बार वीडियो लाइक कर देना ताकि आप हमारे ऐसे ही शानदार कंटेंट को, आपके दिमाग खोल देना कंटेंट को आप देख सकें। साथ में एक और चीज़ आपको मैंने ऊपर फॉर्म दे रखा है चैट बॉक्स के अंदर, अगर आपको हमारे साथ में वन टू वन कोर्स करना है cyber security ethical hacking का, तो आप कर सकते हैं फॉर्म भर के, डिस्क्रिप्शन के अंदर भी जो फॉर्म है गिवन है। तो बात करते हैं कि ना चैट्स जो है बेसिकली एक्सेस होता है, बाजू में आपको कि व्हाट्सअप का जो एल्गोरिथम है ना वो कैसे काम करता है। पहले या तो कि व्हाट्सअप जो है ना वो basically end to end encryption करता है। मैं थोड़ा सा आपको पेंट के थ्रू समझाता हूँ इसके अंदर, तो आपको समझ आएगा लॉजिक कैसे काम करता है और फिर क्या क्या मेथड है हमारे पास इस चीज़ को करने के, वो बताने वाला हूँ मैं आज आपको, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे एक व्हाट्सअप का सर्वर है, ठीक है।
और अगर बात करूँ मैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आपका एक मोबाइल फ़ोन है जिसके अंदर आपने व्हाट्सएप ओपन कर रखा है, ठीक है ना। ऐसा एक आईफोन होगा जिसके अंदर आपने अपना जो फ़ोन मतलब अपना व्हाट्सएप जो है ऑन कर रखा है और यहाँ पे आपकी सारी कम्युनिकेशन जो रहती है वो रहती है, मतलब कि ये डेटा जो रहता है स्टोर रहता है, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे मैसेज आ रहा है, एक मैसेज इधर से आया तो फिर एक मैसेज आपने करा होगा, ऐसे करके काफ़ी सारी चैट्स वगैरह जो रहती है वो आपके फ़ोन के अंदर स्टोर रहती है, ठीक है। आपने देखा होगा कि जब भी हम व्हाट्सएप के सेटिंग्स में जाएंगे ना तो आप देखेंगे कि वहाँ पे ना एक ऑप्शन आता है बैकअप लेने का, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पे चैट्स जो हैं वो आपको दिख रही होंगी, ठीक है। तो ये आ गया, चलो बहुत बढ़िया। अब क्या है कि अगर मान लो जैसे यहाँ पे चैट्स वगैरह जो है ना वो आ रही जा रही है, ठीक है। तो अब आप देखेंगे तो हमारे मोबाइल के अंदर एक ऑप्शन होता है चैट्स के बैकअप का, ठीक है। तो बैकअप का एक ऑप्शन होता है हमारे पास, ठीक है। बैकअप हम इसमें दो तरीके से कर सकते हैं, अगर आप देखें यहाँ पे तो बैकअप करने के दो तरीके हैं, ठीक है ना। तो इसके अंदर जो है 1.1 जो बता दूं मैं आपको कि एक तो ऑफलाइन बैकअप होता है। ऑफलाइन बैकअप मतलब कि आपके फ़ोन के अंदर ही बैकअप होता है, ठीक है ना। तो आपके फ़ोन की स्टोरेज में रहता है, आप जब चाहें उसको रिट्राइव कर सकते हैं, ठीक है। एक होता है ऑनलाइन बैकअप, ठीक है। वन, वन पॉइंट टू का बता दूं मैं आपको कि ये ऑनलाइन बैकअप होता है, मतलब कि आपका एक मिनट ऑनलाइन बैकअप, ठीक है। जब तक कि आपको ये समझ में नहीं आएगा कि ये बैकअप्स कैसे होते हैं और कैसे डेटा स्टोर होता है सर्वर पर, उससे पहले आप इसको है ना एक्सेस करने के बारे में बिल्कुल नहीं सोच सकते गाइस, ठीक है। तो देखो यहाँ पे दे रखा है कि ऑनलाइन बैकअप है और ऑफलाइन बैकअप है, दोनों टाइप के बैकअप्स दे रखे हैं यहाँ पे। अब ये ऑनलाइन ऑफलाइन बैकअप होते हैं। अगर मैं ऑनलाइन बैकअप की बात करूँ तो ये हमारा होता है ईमेल पे स्टोर, ठीक है। तो ईमेल पे स्टोर होता है तो मतलब कि जब भी आप इसको सर्वर पर डालेंगे तो ये एक बैकअप तो मेरा यहाँ हो गया, ठीक है, इधर डालता हूँ मैं, ठीक है। एक मेरा बैकअप इधर है, ये सर्वर है, व्हाट्सअप का सर्वर है ये, ठीक है। ये व्हाट्सअप सर्वर हो गया मेरा, ठीक है। या फिर कोई सा भी, कोई सा भी एप्लीकेशन हो सकता है, कोई भी messaging application आप कर सकते हैं यूज़, ठीक है। तो वहाँ का सर्वर हो गया, उस सर्वर पे आपका एक है ना जैसे तपन के नाम से बैकअप है, तपन बैकअप, ठीक है ना। ये मेरे मेल आईडी के ऊपर जो भी मेरा मेल आईडी होगा उस पर मैंने सिंक कर रखा है, ठीक है ना। एक तो डेटा मेरा यहाँ बैकअप इधर क्रिएट है, और एक मेरा जैसे मेरा गूगल ड्राइव वगैरह है, ठीक है ना। तो यहाँ पे मेरा गूगल ड्राइव बना लेता हूँ मैं, ये मेरा गूगल ड्राइव है, ठीक है। तो ये ड्राइव है मेरा गूगल ड्राइव, तो एक मेरा बैकअप मेरा यहाँ पे भी रखा हुआ है, ऑनलाइन वाला बैकअप, ठीक है। ये मेरा ऑनलाइन बैकअप जो मैंने मेल आईडी पे डाल रखा है। ये जो है ना तपन वाला बैकअप जो व्हाट्सएप सर्वर पे, उसको डायरेक्टली मैं सोचना कि वहीं पे स्टोर कर रखा है, बेसिकली वहाँ के थ्रू मेरा आ रहा जा रहा है, तो वो मैं ऐसा दिखा रहा हूँ आपको। एक मेरे फ़ोन में रखा हुआ है, अम, ये मेरे फ़ोन बैकअप है, फ़ोन के अंदर बैकअप, ठीक है। फ़ोन के अंदर जो मेरा व्हाट्सएप का चैट का बैकअप है, चैट बैकअप, ठीक है। तो मेरा चैट बैकअप यहाँ पे रखा हुआ है। तो उस कंडीशन में क्या होता है, जैसे जब आपने कई बार देखा होगा अगर आप ना फ़ोन के अंदर से व्हाट्सएप हटा देते हैं तो वो पूछता है आपसे कि भाई है ना आपके व्हाट्सएप के अंदर कि जब आप इसको वापस से रीइंस्टॉल करने जाओगे तो पूछता है कि बैकअप आपके फ़ोन में, अगर आप उसको सेलेक्ट करते हैं तो वो आपके फ़ोन से बैकअप उठाता है, और अगर वो अगर आपने डिलीट कर दिया बैकअप तो फिर वो रिट्राइव नहीं कर सकते आप, ठीक है ना। अगर फिर वो एक और चीज़ पूछता है कि do you have an online backup, तो ईमेल आईडी से सिंक कर लो आप, ठीक है ना। और इसके अंदर भी एक फ्रीक्वेंसी होती है कि डेटा हमारा जो बैकअप रहता है वो स्टोर होता है यहाँ पे। अब व्हाट्सअप जो एप्लीकेशन है ना, व्हाट्सअप एप्लीकेशन को अगर आपको एक्सेस करना है तो एक्सेस करने के मतलब ये एक सिंगल यूजर पे काम करता है, सिंगल सिंगल यूज़र पे काम करता है कि मतलब अगर आप इसको ओपन करना चाहोगे, सिंगल यूज़र अकाउंट है ये, ठीक है। तो मतलब कि ये कि अगर एक व्हाट्सअप अगर एक फ़ोन में खुला हुआ है, लॉगिन है ऑलरेडी, तो आप इसको दूसरे फ़ोन में नहीं खोल सकते जब तक कि कुछ और आप कंडीशन ना लगाओ। तो अगर मैं इस पर्टिकुलर व्हाट्सअप को अगर इस वाले फ़ोन में खोलना चाहूँ, जैसे मेरा दूसरा एक और फ़ोन आ गया, ठीक है ना, अगर मैं इसमें ओपन करना चाहूँ तो पहली बात तो वो ओपन नहीं करने देगा, ठीक है ना। और अगर तब भी मुझे ओपन करना है तो क्या करेगा वो, ओटीपी लेगा आपसे, यही होता है नॉर्मल फंडा है, ठीक है ना। ओटीपी लेगा आपसे और ओटीपी लेने के बाद ही ओटीपी आपसे लेगा, तो बेसिकली यहाँ पे एक्सेस करने के लिए पहले ओटीपी रिक्वायर्ड है, तो मैं यहाँ पे डालूंगा ओटीपी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ओटीपी डाल दिया, ओटीपी जैसे आता है, ठीक है, दिखाता हूँ मैं आपको, इसके अंदर भी होगा, दिखाता हूँ मैं इसके अंदर कहाँ से आएगा ओटीपी, ठीक है ना। तो ओटीपी आएगा, ओटीपी आने के बाद फिर आप ट्राई करोगे, जैसे ही आप इधर ओपन करने की कोशिश करोगे, जैसे आपकी Chats इधर आने की कोशिश करेगा, वो ऑटोमेटिकली वहाँ से वो लॉग आउट मार देगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर आ गया आपका Chats, ये ऐसी Chats यहाँ पर आ जाती हैं आपकी, और यहाँ से ये ऑटोमेटिक लॉग आउट कर देगा। लॉग आउट मतलब कि आपका सेशन आउट हो जाएगा वहाँ पे, वहाँ पे वापस से बोलेगा re enter your mobile number, ठीक है। तो ये खतरनाक बात है, मतलब कि यहाँ पे एक सिंगल यूजर पे काम करता है, ठीक है ना। अब बहुत सारे hackers जो है चैट का एक्सेस ले लेते हैं, कैसे लेते हैं वो बात करने वाले, ठीक है। तो अब क्या होता है कि इन सारे अकाउंट्स को हम लोग ओपन कर सकते हैं क्यूआर कोड, जैसे वेब, वेब व्यू आता है हमारे पास, वेब लॉगिन आता है हमारे पास, ठीक है ना। वेब लॉगिन एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है इसका, जिसके थ्रू जो hackers होते हैं ना वो इसको ओपन करते हैं। वेब लॉगिन में होता क्या है कि you can open your WhatsApp in multiple laptops. तो जैसे आपके पास एक लैपटॉप है, ये मेरा लैपटॉप हो गया, इस पर मैंने ये, ये मेरा लैपटॉप है, या मेरा ये मेरा डेस्कटॉप हो गया, डेस्कटॉप पे मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो मतलब कि अगर आप देखेंगे तो एक व्हाट्सएप को आप, ये मेरा लैपटॉप हो गया, टॉप में व्हाट्सएप वेब, ये हो गया मेरा व्हाट्सएप ऐप लैपटॉप के अंदर, ठीक है ना। वहीं अगर मैं बात करूं व्हाट्सएप ऐप यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया, मेरे डेस्कटॉप के ऊपर भी मैं इस व्हाट्सएप ऐप को सेम टाइम पे ओपन कर सकता हूँ। मतलब कि मल्टीपल सेशन आप रन कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं रन कर सकते, पर there should be some condition. यहाँ पे कंडीशन है, उसकी वजह से ही आप इसको डेस्कटॉप पे चला पा रहे, लैपटॉप पे चला पा रहे। पर अगर आप डायरेक्टली कोई फ़ोन के अंदर एप्लीकेशन को ओपन करने जाओगे ना, तो उस कंडीशन में नहीं करने देगा वो आपको। समझ में आ रहा है आपको? तो मतलब कि यहाँ पे तरीका तो है इसको एक्सेस करने का। तो बहुत सारे hackers क्या करते हैं बेसिकली वो क्यूआर कोड के थ्रू, क्योंकि यहाँ पे चलता है क्यूआर कोड, ठीक है ना। तो क्यूआर कोड का यूज़ करके ही आप इसमें कर सकते हो। तो आपको ऐसा क्यूआर कोड मिलता है, ये क्यूआर कोड रहेगा आपका, जिसको आप स्कैन करोगे, ठीक है। क्यूआर कोड को आपने स्कैन करा, क्यूआर कोड स्कैन करने के बाद अब बहुत सारे hackers क्या करते हैं, इसकी एक एप्लीकेशन बना लेते हैं, फेक एप्लीकेशंस होती हैं, उसमें आता है ऐसा क्यूआर कोड स्कैन करने का ऑप्शन, जो ब्राउजर व्यू पे चलता है हमारा, ठीक है। यहाँ पर आया और क्यूआर कोड स्कैन करवाएगा वो आपसे।
ठीक है, क्यू आर कोड वो स्कैन करवाएगा। जैसे ही आप क्यू आर कोड स्कैन करोगे तो ऑटोमेटिकली ये व्हाट्सअप जो है ना इस वाले फ़ोन में भी चलना शुरू हो जाएगा। लोगों का लगता है कि भाई अपन ने दो फ़ोन में लॉगिन कर रखा, पर अगर आप देखेंगे तो वो क्यू आर कोड ऑन करने के बाद, क्यू आर कोड अपन ने डाला, डालने के बाद मतलब स्कैन करने के बाद उस बंदे का अकाउंट जो है ना हमारे फ़ोन में भी खुल गया है। समझ में आ रहा आपको? मतलब कि उस बंदे का अकाउंट हमारे फ़ोन में भी खुल गया। इसका मतलब ये नहीं है कि इसका व्हाट्सअप मैंने चला लिया है, बेसिकली मैंने वेब व्यू का यूज़ करा है। और ऐसी बहुत सारी एप्लीकेशन इंटरनेट पे अगर आपको लगता है कि तपन भाई बताइए ऐसी कौन कौन सी एप्लीकेशन जिससे हम ये कर सकते हैं, तो मुझे कमेंट में डाल देना कि भाई बता दो फटाफट एप्लीकेशन का नाम, मैं आपको है ना डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा उसके बाद, पर आने चाहिए पचास कमेंट आएंगे तब जाके डालूंगा मैं उसका, ठीक है। तो वो फ़ोन में खोल के आप डायरेक्टली इस सारी इस अकाउंट को इधर भी ओपन कर सकते हैं और ऐसे करके मल्टीपल फ़ोन के अंदर आप इन सारी चैट्स को मतलब अकाउंट को ओपन कर सकते हैं आराम से। तो ये एक तरीका है। उसके अलावा देखो यहाँ पे अब जो आपने बोला तो कई बार ना इंटरनेट पे बहुत सारी है ना चैट सरफेस होती है, मतलब बहुत से चैट्स है ना चलती है, आपको दिखता है कि यार भाई इसने चैट कर ली, इसने चैट कर ली, क्या ये सही है? और बहुत सारे लोग उन चैट्स को ना रीशेयर मारना शुरू कर देते हैं, बाद में पता चलता है कि वो चैट्स जो थी ना फेक चैट्स थी। ऐसी काफ़ी सारी एप्लीकेशन दिखा दूँ मैं आपको। ये जो अभी अभी एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ मैं, ठीक है ना, ये भी इसी टाइप की कोई एप्लीकेशन है जिसका आ, जिसका आप कर सकते हैं यूज़। दिख रहा होगा यहाँ पे, यहाँ पूरा एडिटेबल है, अगर आप चाहो तो पूरा का पूरा यहाँ पे प्रियंका चोपड़ा का नाम चेंज कर सकते हो, यहाँ फोटो चेंज कर सकते हो, सारा काम कर सकते हो। यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, चेंज करना चाहो, टाइपिंग कर रही है, ऑनलाइन कर रही है, ठीक है ना, ऐसे करके आप सेव कर देते हैं इसको तो दिख रहा होगा अब ये ऑनलाइन हो गई है, ठीक है ना। ऐसे करके पूरी मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। इवन अगर मैं उसकी तरफ से डालना चाहूँ, मैं ठीक हूँ भाई, मैं ठीक हूँ, तो मैं इसको यहाँ से बस ट्रिगर कर दूंगा तो मैं उधर से मैसेज आ जाएगा, मैं ठीक हूँ। सब्सक्राइब किया हैकर ब्लॉग, हैकर ब्लॉग, देखो दीदी पूछ रही है सब्सक्राइब किया हैकर ब्लॉग, समझ में आ रहा है? तो हाँ दीदी कर दिया। और आपने नहीं करा तो फटाफट आप भी करो सब्सक्राइब यार, ऐसे क्या कैसे काम चल रहा है? मतलब कि प्रियंका चोपड़ा बोल रही है सब्सक्राइब किया क्या हैकर ब्लॉग, और आप नहीं कर रहे तो कैसे काम चलेगा? वीडियो को लाइक भी कर देना फटाफट एक बार। तो ऐसे चैट्स बहुत सारे लोग बना लेते हैं, फेक चैट्स बोलते हैं इसको, फेक चैट्स बना के वो क्या करते हैं इंटरनेट पे वायरल कर देते हैं, जिसकी वजह से आपको क्या लगता है कि प्रियंका चोपड़ा की चैट्स जो है वो लीक हो चुकी है, पर ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये सब फेक होता है, ठीक है ना। और ये सिर्फ पब्लिसिटी स्टंट्स होते हैं और सिर्फ सेलिब्रिटी नहीं करते बेसिकली, ये कोई डिफेमेशन करने के लिए, किसको डिफेम करने के लिए इस टाइप की चैट्स को यूज़ करते हैं। इवन आज की तारीख में आप देखेंगे बहुत सारे केसेस जो होते हैं उसके अंदर फेक चैट्स का यूज़ करा जाता है, जिसकी वजह से कोर्ट ने ये बोल रखा है कि भाई ऐसे चैट्स के स्क्रीनशॉट को कभी भी हम लोग कोर्ट के अंदर वैलिड नहीं करेंगे, आपको 65 बी सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा साइबर एक्सपर्ट, जैसे हम लोग साइबर एक्सपर्ट हैं जो सर्टिफाई करते हैं चीज़ों को, तो बेसिकली आपको साइबर एक्सपर्ट की हेल्प से या फिर पुलिस से आप पुलिस से आप चैट कलेक्ट करवाएं या फिर आप खुद चैट के स्क्रीनशॉट दोगे तो इट इज़ नॉट एडमिसिबल, क्योंकि ये सारी फैक्ट फेक चैट्स जो है ना बनती रहती है। ऐसी बहुत सारी एप्लीकेशन आपको दिख जाएगी इंटरनेट पर, आप देखेंगे ना तो ये दे रखा है यहाँ पे एक एप्लीकेशन है fake chat chats mock test prank, तो इस टाइप की यहाँ पे आप बहुत सारी चैट्स वगैरह जो है, इसी बहुत सारी एप्लीकेशन दे रखी है इंटरनेट पे, बहुत सारी एप्लीकेशन ऑलरेडी अवेलेबल है जिनके थ्रू कोई भी हैकर है ना फेक चैट बना के इंटरनेट पर डाल के किसी को डिफेम कर सकता है। तो बेसिकली आप ऐसे कंटेंट को शेयर करने से बचें कि ये ना भाई ये ना मैंने इसको शेयर कर दिया और है ना कल एक दिन मैं फंस गया, क्योंकि जब ये कंप्लेन रेज होती तो आपके अगेंस्ट में भी हो सकती है, क्योंकि आपने उस चैट्स को शेयर करा था पर आपने वेरीफाई नहीं करा कि ये जेन्युइन है नहीं। तो ऐसे कोई भी चैट में कभी भी आप खुद ना पढ़ें। किसी ने चैट को अपलोड कर दिया, आप छोड़ दें उसको, देख लें, आपको लगता है कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अच्छी बात है, और नहीं है तो छोड़ दो उसको, ठीक है ना। उसमें आप कुछ घुसो मत, अगर आप घुसोगे तो आप खुद ट्रबल में फंसोगे क्योंकि आपको पता नहीं इसका ये स्क्रीनशॉट लिया कैसे गया है, ठीक है ना। तो ये उसके अलावा एक और चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट बात है, क्या तपन सर ये Chat Access हो पाती है? तो बाद में आपको नहीं, ये Chat Access नहीं हो पाती है। इसके करने के लिए सिर्फ एक ही तरीका है, वो आप स्पाईवेयर का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। स्पाईवेयर का अगर आप यूज़ करते हैं तो बेसिकली क्या करता है कि वो भी इसके स्क्रीनशॉट लेता है, मतलब कि जो ये व्हाट्सएप की एप्लीकेशंस है उनके स्क्रीनशॉट अगर आप देखेंगे तो बैंकिंग एप्लीकेशन के अंदर कभी भी स्क्रीनशॉट अलाउड नहीं होते। अगर आप बैंकिंग एप्लीकेशन खोलोगे और फिर आप स्क्रीनशॉट लेने की कोशिश करोगे ना तो it will not allow you. पर व्हाट्सएप को ओपन करके स्क्रीनशॉट लिया जा सकता है, इसी का ये एप्लीकेशन मिसयूज़ करती है। और व्हाट्सएप की चैट्स तो वो रिकॉर्ड नहीं कर सकता, पर ये पर ये व्हाट्सएप के स्क्रीनशॉट लेता रहता है थोड़ी थोड़ी देर के अंदर। तो जो भी आप चैट्स कर रहे हैं वो ऑटोमेटिकली सामने वाले बंदे के पास चल जाती है। और लोगों को क्या लगता है कि भाई चैट्स जो है पूरी पूरी एक्सेस कर ली, पर एक बात मैं आपको यहाँ पे चैट्स जो है एक्सेस नहीं करी गई है। यहाँ पे सिर्फ हुआ है क्या, मोबाइल में एक स्पाईवेयर डाल दिया गया है जिसकी वजह से आपके फ़ोन का डेटा जो है उस बंदे तक जा रहा है और ये स्क्रीनशॉट लिया जा रहा है जिसकी वजह से उसको आपकी चैट्स जो है दिख पा रही है, और वो भी इस कुछ स्पेसिफिक टाइम पीरियड के अंदर लिया जाता है। सारी चैट्स में नहीं होता, अगर आप बहुत फ्रीक्वेंटली टाइप कर रहे हो तो मोस्ट प्रॉब्ली सारी चैट्स नहीं जा पाएगी, पर हाँ हर एक सेकंड के अंदर एक एक सेकंड में एक एक स्क्रीनशॉट लेता रहता है, तो उस कंडीशन में ऑलमोस्ट सारी चैट चल जाती है। तो इस तरीके से ये जो एक्सेस वाला काम है ये होता है, और ऐसे डायरेक्टली कोई किसी की भी Chat Access नहीं करता, कर सकता, क्योंकि व्हाट्सएप खुद सिक्योरिटी काफ़ी यूज़ करता है, सिंगल यूज़र अकाउंट पे चलता है। पर हाँ अगर किसी ने आपका वेब व्यू एक्सेस कर लिया तो फिर ज़रूर हो सकता है। पर बता दूं मैं आपको कि जो ये हमारा स्क्रीनशॉट, जो हमारा जो क्यूआर कोड होता है वो भी एक टेम्परेरी पीरियड तक ही वैलिड करता है। ऐसे नहीं कि आपका मैंने क्यूआर कोड जनरेट करा, स्क्रीनशॉट लिया, कहीं और जाके दो घंटे के बाद एक्सेस कर रहा, नहीं, ऐसा नहीं होता है। थोड़े कुछ सेकंड्स के लिए ही वो वैलिड करता है और उसके बाद जाके वो एक्सपायर हो जाता है, फिर आपको वापस से रीजनरेट करना पड़ता है। तो बेसिकली अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो क्यूआर कोड वाला जो तरीका है वही एक लौता तरीका है, एक ही आपके व्हाट्सएप को किसी मल्टीपल डिवाइस में खोलने के लिए। उसके लिए करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में जाना है। मोबाइल फ़ोन में जाने के बाद वहाँ पे एक सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे जाने के बाद आप देखेंगे तो आपका जहाँ पे क्यूआर कोड का नज़र आता है कि या फिर आपको वेब व्यू एक्सेस नज़र आता है, तो देख सकते हैं, देख सकते हैं आप कि कितनी डिवाइसेस लिंक्ड हैं आपके वेब व्यू से। और अगर लगता है कि यार ये मेरे कोई काम की नहीं है, सबको हटा दो वहाँ से, ताकि कोई और आपके व्हाट्सएप को एक्सेस ना कर सके और आपका व्हाट्सएप जो है मिसयूज़ ना कर सके कोई। तो I hope कि आपको हमारी ये छोटी सी वीडियो समझ में आई होगी। अच्छी लगी तो वीडियो, वीडियो को लाइक कर देना, प्लस साथ में कमेंट कर देना कैसी लगी हमारी आज की वीडियो। और जितना पॉसिबल है वही बताया मैंने आपको, whatsapp chat कोई भी एक्सेस नहीं कर सकता जब तक कि स्पाईवेयर का यूज़ ना करे या फिर वेब व्यू का यूज़ ना करे। इन दो के अलावा कोई और तरीका नहीं। अगर आपके दिमाग में कोई तरीका है तो कमेंट में डाल सकते हैं, और आपको पता है कोई तरीका तो उसके बारे में भी आप डाल सकते हैं। वैसे यहाँ पे कोई तरीका अभी एग्जिस्ट नहीं करता है। अब आप ये बोलेंगे नहीं सर बहुत बड़े बड़े हैकर कर लेते हैं, भाई बड़े बड़े हैकर तो बहुत कुछ कर लेते हैं, ठीक है ना। तो नॉर्मल बात करूँ मैं नाइन्टी Ninety nine point nine nine percent जो है ना वो बिल्कुल नहीं है, ठीक है ना। तो आप सिक्योर है, आपकी चैट्स कहीं लीक नहीं हुई है जब तक कि आप खुद गलती ना करें। कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं, स्पाईवेयर है, अगर स्पाईवेयर होगा आपके फ़ोन में तो पॉसिबिलिटी है, क्यू आर कोड के थ्रू एक्सेस, एक्सेस ले लिया है तो पॉसिबिलिटी है आपकी चैट्स के लीक होने का। अब इन दोनों चीज़ों को आपको वेरीफाई करना, अगर आप चाहते हैं तो अमन भाई कैसे इन दोनों चीज़ों को वेरीफाई करें, इस पर भी डिटेल वीडियो लेकर आ जाए आप, तो मैं उसके ऊपर भी लेकर आ जाऊंगा और आपको हेल्प मिल जाएगी उससे। चलिए ठीक है गाइज, आज के लिए इतना ही करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। इस वीडियो के लिए इतना ही, और वीडियो को लाइक कर देना, जाने से पहले सब्सक्राइब कर देना चैनल को नहीं करा है तो। उसके अलावा एक और चीज़, फॉर्म भर देना अगर आपको कोर्स करना है वन टू वन हमारे साथ में तो। इस वीडियो के लिए इतना ही, thank you, have a nice day, take care, bye bye, good night, मिलते हैं कल फिर वापस से। जय हिंद, जय भारत।